नमस्कार दोस्तों, डिफेंस न्यूज़ हिंदी में आपका स्वागत है। एमका कैनोपी बबल्स के लिए निविदा जारी की गई। एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी ने भारत के advanced medium combat aircraft AMCA कार्यक्रम के लिए स्ट्रेच्ड एक्रेलिक कैनोपी सिस्टम की आपूर्ति के लिए एक निविदा जारी की है। निविदा में विशेष रूप से छह कैनोपी बबल्स की मांग की गई है, जो M I L W eight one seven five two A और M I L C eight one five nine zero विनिर्देशों का पालन करते हैं, जो सैन्य विमान, विंडशील्ड और कैनोपी के लिए मानक हैं। यह भारत के स्वदेशी पांचवीं पीढ़ी के लड़ाकू जेट के विकास में एक महत्वपूर्ण कदम है, जिसके लिए आधुनिक वायु युद्ध की मांग को पूरा करने के लिए उन्नत घटकों की आवश्यकता होती है। अगला, F R C V M B T के लिए रैमजेट संचालित गोले का विकास। आईआईटी मद्रास में प्रैक्टिस के professor major general Rajiv Narayanan ने बख्तरबंद युद्ध में क्रांति लाने के उद्देश्य से एक अभिनव परियोजना की घोषणा की है। आईआईटी मद्रास और लेफ्टिनेंट जनरल शंकर के साथ मिलकर मेजर जनरल नारायणन टैंक में टैंक से चलने वाले रैमजेट आधारित fin stabilised armour piercing discarding sabot गोला बारूद के विकास पर काम कर रहे हैं। इस अभूतपूर्व परियोजना का उद्देश्य आधुनिक बख्तरबंद खतरों के खिलाफ बैंक टैंक गोला बारूद की मारक क्षमता और प्रभावशीलता को महत्वपूर्ण रूप से बढ़ाना है। आधुनिक मुख्य युद्धक टैंकों यानी एमबीटी में कवच प्रौद्योगिकी की उन्नति के साथ अधिक प्रभावी गोला बारूद की आवश्यकता महत्वपूर्ण हो गई है। अगला, यूटिलिटी हेलीकॉप्टर मैरीटाइम 2025 में पहली उड़ान के लिए तैयार। भारतीय नौसेना एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर ध्रुव के अनुकूलित संस्करण यूटिलिटी हेलीकॉप्टर मैरीटाइम यूएचएम की पहली परीक्षण उड़ान के साथ एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर स्थापित करने के लिए तैयार है। मई 2025 के लिए निर्धारित यह परीक्षण उड़ान भारतीय नौसेना के विमानन बेड़े की परिचालन क्षमताओं को बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण कदम का प्रतिनिधित्व करती है। सूत्रों ने संकेत दिया कि परीक्षण विमान के निर्माण की प्रक्रिया वर्तमान में चल रही है, जिससे हिंदू जिसमें हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड एचएएल एक अलग परीक्षण हेलीकॉप्टर पर विभिन्न प्रणालियों का कठोर परीक्षण और प्रमाण प्रमाणन कर रहा है। अगला, आईएनएस अरिदमन होगा तीसरा एसएसबीएन। भारत की बढ़ती परमाणु तिकड़ी का एक और महत्वपूर्ण मील के पत्थर की ओर अग्रसर है, क्योंकि देश अपनी तीसरी परमाणु ऊर्जा चालित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी एसएसबीएन को 2025 में कमीशन करने की तैयारी कर रहा है, जिसका नाम संभवतः आईएनएस अरिदमन होगा। अरिहंत श्रेणी के डिजाइन के आधार पर आईएनएस अरिदमन को अक्सर एस फोर के रूप में संदर्भित किया जाता है, जो इसका वर्गीकृत नाम है और इससे अपने पूर्ववर्तियों की तुलना में महत्वपूर्ण वृद्धि होगी। यह पनडुब्बी भारत की सामरिक निरोध का एक महत्वपूर्ण घटक है, जो भारत के मौजूदा समुद्र आधारित परमाणु शस्त्रागार को पूरक करते हुए क्षमता में एक महत्वपूर्ण छलांग लगाएगी। ये आईएनएस अरिदमन जो है वो आईएनएस अरिहंत का एक विस्तारित संस्करण है। अगला, भारत अमेरिका सैन्य निर्यात पर असर। खालिस्तान के मुद्दे पर अमेरिका और कनाडा के बीच कूटनीतिक गतिरोध ने न केवल भारत कनाडा संबंधों को प्रभावित किया, बल्कि भारत अमेरिका संबंधों को भी प्रभावित कर सकता है। एक कनाडाई खालिस्तानी आतंकवादी की हत्या और उसी आंदोलन से जुड़े एक अमेरिकी आतंकवादी पर हत्या के प्रयास ने तनाव को और बढ़ा दिया है। कनाडा के मामले में भारत को सीधे तौर पर दोषी ठहराया गया है, लेकिन अमेरिका के साथ स्थिति को अधिक विवेकपूर्ण और कूटनीतिक तरीके से संभाला जा रहा है। अगला, 20 साल में टी 90 भीष्म टैंकों में सुधार किया भारतीय सेना ने। एक महत्वपूर्ण उपलब्धि के रूप में भारतीय सेना ने पहली बार भारत में टी 90 भीष्म मुख्य युद्धक टैंकों की मरम्मत की है, जो अपने बख्तरबंद बेड़े के रखरखाव के लिए विदेशी देशों पर निर्भरता कम करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। रूस यूक्रेन युद्ध के कारण रूस से टी सेवेंटी टू और टी नाइन्टी टैंकों के लिए स्पेयर पार्ट्स की आपूर्ति बाधित हो गई थी, जिससे भारतीय सेना की परिचालन तत्परता पर गंभीर असर पड़ा। हालाँकि सेना ने अब घरेलू स्तर पर टी नाइन्टी भीष्म टैंकों की मरम्मत करके इसका समाधान खोज लिया है, जिससे उसके पुराने बेड़े में नई जान आ गई है। धन्यवाद।